ये पैगाम है भारत के हर कॉंटेंट क्रिएटर के नाम जै भीम जै भी बड़ा सिदा हसी जै भीम जै भीम अप अवेलेबल ओन दे प्ले स्टोर और अपल अप स्टोर नाव बाबा सहब डॉक्टर अमेडकर की पचास महान विचार पुरुष नश्वर है और विचार भी एक विचार को प्रसार की उतनी ही आवशकता है जितनी एक पौधे को पानी की आनिथा दोनों सूख और मर जाएंगे धर्म निर्पेक्ष राज्य की अवधारणा पश्चिन की उदार प्रजातांतरिक परमपरा से प्राप्थ होती है राज्य निधी दोरा संचालित किसी भी संस्था का इस्तेमाल धार्मिक शिक्षा के उदेश्य के लिए नहीं किया जाएगा चाहे वह धार्मिक शिक्षा, राज्य या किसी अन्य संस्था दुआरा दी गई हो एक इतिहासकार जो इतिहास का जन्म दाता है महानकारियों का सनरक्षक, गुम्नामी का दुश्मन, अतीत का गवाह, हविश्य का निर्देशक है सठीत, एमानदार और निश्पक्ष होना चाहिए जुनून से मुक्त, मतलब, भै, असंतोश या सनेह से निश्पक्ष और सच के प्रती वफातार होना चाहिए आपको अपनी गुलामी स्वंग खत्म करनी होगी भागवान या एक महमाना उपर इसके उन्मोलन के लिए निर्भर ना रहें याद रखें कि संख्या नुसार लोगों का बहुमत में होना प्रयाप्त नहीं है सभलता पाने और बनाए रखने के लिए उन्हें हमेशा सतर्ग, मजबूत और स्वाभी मानी रहना होगा हमें स्वम अपनी राहों को आकार देना होगा हिंदू धर्म में विवेक, कारण और स्वातंत्र सोच के विकास के लिए कोई गुंजाईश नहीं है धर्म अंतर नहित्मूल विचार व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास के लिए एक माहौल बनाने के लिए है इस स्थिती में यह स्पष्ठ है कि आप हिंदू धर्म में अपने व्यक्तित्व का विकास नहीं कर सकते है मेरी राजनीती का आधार इस प्रस्ताव में नहित है कि अच्छूत हिंदूओं का एक उप विभाजन या उप धारा नहीं है और वे भारत के राष्ट्रिय जीवन में एक अलग और विशिष्ट तत्व है लोगतंत्र सरकार का एक रूप नहीं है बलकि समाजिक संगठन का एक रूप है लोग और उनके धर्म का न्याए समाजिक नेतिक्ता के आधार पर समाजिक मानकों के दुआरा किया जाना चाहिए किसी अन्य मानक का कोई अर्थ नहीं है यदि मैंने समविधान का दुरुपयोग होते पाया तो इसे सबसे पहले जलाने वाला मैं होंगा मैं समविधान को व्याहवारिक मानता हूँ यह लचीला है और इतना मजबूत भी कि यह राष्ट को शांतिकाल और युद्ध दोनों समय में एक साथ रख सकता है वास्तों में अगर मैं ऐसा कहूं कि अगर नए समविधान के तहत कुछ खलत हुआ तो इसका कारण यह नहीं होगा कि हमारे पास एक बुरा समविधान था हमें यह कहना होगा कि मनुष्य बुरा था समानता एक कल्प नहों हो सकती है लेकिन फिर भी एक शास्तिके सिधान्त के रूप में इसे स्विकार करना चाहिए जीवन लंबा होने की बजाए माहान होना चाहिए एक सफल करांती के लिए वहां असंतोष प्रयाप्त नहीं है प्राजनीतिक और समाजिक अधिकारों की न्याय, आवशक्ता और महत्वता का एक गहरा और पूरी तरहां से द्रड़ विश्वास होना आवशक है अधिकार तभी वास्तविक है जब उपाए उनके साथ है यदि पीडित व्यक्ति को अपने अधिकारों पर हुए आकरबन पर सहारा लेने के लिए कोई कानूनी उपाए नहीं है तो ऐसे अधिकार देने का कोई लाब नहीं है लोकतंत्र केवल सरकार का एक रूप नहीं है यह मुख्य रूप से संयुक्त संप्रेशित अनभव के जुड़े रहने की एक विधा है यह अनिवारे रूप से हमारे साथी मनुश्यों के परती सम्मान और शर्था का एक दिर्ष्टी कौन है जहां कानूनी अर्थों में कोई गुलामी नहीं है वहां भी यह स्थिती उत्पन होती है जाती विवस्था के रूप में यह पाया जाता है कि कुछ लोग निर्धारित आजी विकाओं पर जाने के लिए मजबूर है जो उनकी अपनी पसंद नहीं है रिहास से पता चलता है कि जहाने दिखता और अर्थशास्त्र संघर्ष में आते हैं जीत हमेशा अर्थशास्त्र की होती है नहित स्वार्थों को स्वेच्छा से वापस लेने के लिए कभी नहीं जाना गया है जब तक कि उन्हें मजबूर करने के लिए परयाप्ट बल ना हो हर मनुश्य के जीवन का एक दर्शन होना आवशक है हर किसी के पास एक मानक होना आवशक है जिसके द्वारा वह अपने आजरन को माप सके तथा दर्शन कुछ और नहीं बलकि मापने के लिए एक मानक है भारतिये आज दो अलग-अलग विचारधाराओं से संचालित होते हैं उनके राजनितिक आदर्श सम्विधान की प्रस्तावना में नहित स्वतंतरता समानता और भाईचारे के एक जीवन की पुष्टी करता है उनके धर्म में समाहित उनके समाजिक आदर्श इससे इंकार करते हैं जिस प्रकार पानी की एक बूंद समुद्र में मिलकर अपनी पहचान खो देती है उसके विपरीत समाज में रहकर मनुष्य अपनी पहचान नहीं खोता मनुष्य का जीवन स्वतंतर है वह सिर्फ समाज के विकास के लिए पायदा नहीं हुआ है बलकि उसके स्वेम के विकास के लिए हुआ है बाउद धर्म के मौलिक से धांत सुतंतरता, समानता और भाई जारा है बाउद धर्म शुद्रूं का धर्म कहा जाता था केवल एक ही विक्ती था जिसने अलगावाद और असपरशता के खिलाफ अपनी आवाज उठाई और वे बुद्ध थे हमें यह स्विकार करना शुरू करना होगा कि भारतीय समाज में दो बातों का पून अभाउ है इन में से एक समानता है समाजिक स्थर पर एक भारत ऐसा है जो श्रिणी बध आसमानता के सिधानतों पर आधारित है इसका अर्थ कुछ के लिए पद्दोनती और कुछ के लिए गिरावट है आर्थिक्स्तर पर हमारे पास एक समाज है जिसमें कुछ के पास विशाल खजाना है जबकि ज्यादा तर घोर गरीबी में रहते हैं जाती के विनाश की दृष्टी से संतो के संघर्ष का समाज पर कोई प्रभाव नहीं था एक विक्ति के मूले स्वैमसिद्ध और स्वैमस्पष्ट है यह उसे भगती करने से नहीं आये है संतो ने इस बात को स्थापित करने के लिए संघर्ष नहीं किया इसके विब्रीत उनके संघर्ष का दलित वर्ग पर बहुत अस्वस्थ परभाव पड़ा है इसने ब्रामनों को उन्हें चुप कराने का बहाना दे दिया है कि अगर वे सम्मान पाना चाहते हैं तो उन्हें चोखा मेला का दरजाब प्राप्त करना होगा यह शरारत हिंदू शास्त्रों द्वारा पर चारित की गई कि उच्च वर्गों की सेवा करके शूद्र मौक्ष को प्राप्त करता है अस्परशका खुलामी की एक और पद्वी है कोई जाती अपने आत्म सम्मान को नश्ट करने से नहीं उठ सकती है यदि आप वास्तों में अचूतों का उठान करना चाहते हैं तो आपको उनसे समाजिक व्यवस्था में स्वतंतर नागरी के रूप में वहवार करना होगा और उन्हें अपने भागे को रूप देने की आजादी देनी होगी मैं भगवत गीता में प्रतिपादित हिंदू समाजिक दर्शन को नकारात्मक रूप में अस्विकार करता हूँ मेरे फैसले में यह कबिल के दर्शन की एक क्रूर विक्रती है जो सांख्य दर्शन के त्रिगुण पर आधारित है और जिसने जाती विवस्था की वर्गिकरत आसमानता को हिंदू समाजिक जीवन का कानून बनाया है समवेधानिक नैतिकता एक प्राकरतिक भावना नहीं है यह अभी लाई जानी है हमें यह महसूस करना होगा कि हमारे लोगों को अभी भी सीखना है भारत में लोकतंत्र भारती जमीन पर सिर्फ एक परत है जो अनिवारे रूप से अलोकतंत्रिक है मनुष्य नश्वर है हर किसी को कभी न कभी मरना है लेकिन मनुष्य को अपने जीवन में आत्म सम्मान के महाना दर्शों को सम्रध बनाने और स्वंग की जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करना होगा हम दास नहीं है एक बहादुर व्यक्ती के लिए आतमसंमान से रहित जीवन जीने की दुलना में आउरतिक शर्मना कुछ नहीं है भारत में भक्ती या भक्ती मार्ग या नायक भक्ती राजनीती में जो हिस्सा आदा करती है वह दुनिया के किसी भी अन्य देश के राजनीती के मुकाबले अतुल्ल है धर्म में भक्ती आत्मा की मुक्ती के लिए एक मार्ग हो सकता है लेकिन राजनीती में भक्ती या नायक भक्ती यकीनन ख्रण करने के लिए और अंतता तानाशाही करने के लिए एक मार्ग है अस्प्रश्टा ने अचुदों और हिंदों को बर्बाद कर दिया है और आखिरकार राष्ट को भी यदि दलिद वर्ग अपने आत्म सम्मान और सुतंतरता की प्राप्टी करे तो वह केवल अपनी खुद की प्रगती और स्मृत्धी के लिए ही नहीं अपी तु अपनी महनत बुद्धी और साहस से राष्ट की शक्ती और स्मृत्धी के लिए भी योगदान करेगा वर्तमान में अस्परशिता के कलंग का मकाबला करने में अचितों की जबरदस्ट उर्जा को नश्ट होने से बचाना आवशक है यह उनके द्वारा उनके पूरे रेश में शिक्षा और संसाधनों के विकास को बढ़ावा देने के लिए लगानी होगी जाती अंतर राज्जी रात्त्री भूज वैं अंतर जाती विवाह के आवारा उधारणों द्वारा समाप्त नहीं की जा सकती जाती मन की एक अवस्था है यह मन की एक बिमारी है हिंदू धर्म की शिक्षाएं इस रोग का मूल कारण है हम जाती वाद का अभ्यास और अस्पश्रता का पालन करते हैं क्योंकि हिंदू धर्म में ऐसा करने के लिए हमें निर्देश दिये गए हैं एक कड़वी चीज को मिठाई नहीं बनाया जा सकता किसी का भी स्वाद बदला जा सकता है लेकिन जहर अमरत में नहीं बदला जा सकता मुझे सबसे बड़ा जटका इस बात का है कि मेरा समुदाए अभी भी अपमान की स्थिती को इसलिए स्विकार करता है क्योंकि जाती के हिंदू अभी उन पर हावी है आपको अपने स्वयम के बल पर भरोसा करना होगा आप इस थारणा को जखचोर कर समाप्त कर दू कि आप किसी भी तरहां से किसी भी समुदाए से नीच हो भारत में अलब संखेकों ने राजभक्ती पूर्वक भहमत के शासन को स्विकार कर लिया है जो मूल रूप से एक सामपरदाएक भहमत है और एक राजनितिक भहमत नहीं है भहमत को अपने करतवे का एहसास करना है कि उसे अलब संखेकों के खिलाफ भी दभाव नहीं करना है अलब संखेक रहेंगे या नहीं यह भहमत की इस आदत पर निर्भर करेगा जिस पल बहुमत अलप संख्यक के खिलाफ भेदभाव की आदत छूड़ देगा अलप संख्यकों के मौजूद रहने का कोई कारण नहीं रहेगा वे गायब हो जाएंगे क्यों एक मानव शरीर मृतक बन जाता है इसका कारण है कि जब तक मानव शरीर पीड़ा से मुक्त नहीं है मन खुश नहीं हो सकता है यदि एक व्यक्ति में उच्साह का अभाव है तो उसका शरीर या मन मृतक हालत में है व्यक्ति में से उच्साह कौन निकालता है यदि कोई उच्साह नहीं है तो जीवन कठिन परिश्रम हो जाता है घसीटने के लिए एक बोज मात्र यदि उत्साह नहीं है तो कुछ भी हासिल नहीं किया जा सकता है एक व्यक्ती की ओर से उत्साह की इस कमी का मुख्य कारण उसकी तरकी करने का अवसर प्राप्त करने की आशाक होने से है निराशा से उत्साह की कमी हो जाती है ऐसे मामलों में मन मर्तक हो जाता है उत्साह कब आता है जब वह ऐसे माहौल में सांस लेता है जहां उसे अपने श्रम के लिए वैध इनाम मिलने का विश्वास होता है उसके बाद ही वह एक उत्साह और प्रेरणा से स्मरध महसूस करता है कानून का असली काम समाज में दोशों के मरम्मत करना है दुरभाग्य से प्राजीन समाजों ने अपने स्वेम के दोशों के मरम्मत के काम की कलपना की हिम्मत कभी नहीं की फलस्वरूब वे सड़ गए इस देश ने यूरोपियों की पोप की सत्ता को चुनावती देने की मांग से बहुत समय पहले चर्च संबंधी कानून और धर्म निर्बैक्ष कानून के बीच का संघर्ष देखा है काउटिल्य के अर्थ शास्तर ने धर्म निर्बैक्ष कानून की नीव रखी भारत में दुर्भाग्य से चर्च सम्मंधी कानून ने धर्म निर्बेक्ष कानून पर विजय पाई मेरी राय में यह देश में सबसे बड़ी आपदाओं में से एक थी हिंदू समाज का प्रगती ना करना इस धारणा की वजह से था कि प्राकरति कानून बदला नहीं जा सकता है सभ्यता एक सतत प्रक्रिया कभी नहीं रही यहां राज्य और समाज थे जो एक समय में सभ्य थे समय के पाठे क्रम में कुछ ऐसा हुआ कि यह समाज स्थिर हुए और सड़ गए यह खुद भारत के इतिहास से साफ हो सकता है इसमें कोई शक नहीं कि भारत उन देशों में से एक है जो प्राचीन सभ्यता का दावा कर सकते है जब यूरोप के निवासी बरबर खालातों के तहट जी रहे थे यह देश सभ्यता की सबसे उची चोटी पर पहुँच गया था जब यूरोप के लोग मात्र खाना बदोश थे तो इसके पास संसतिय संस्थाएं थी मैं एक समुदाय की प्रगती महिलाउं द्वारा हासिल प्रगती के आधार पर मानता हूँ जो कोई भी निजी उद्यम और व्यक्तिकत लाभ की खोच पर आधारित समाजिक अर्थविवस्था की व्यवस्था की कारे प्रणाली का अध्यन करता है उसे एहसास होगा कि कैसे यह व्यक्तिके अध्यकारों का जिस पर लोकतंत्र टिका हुआ है का अगर वास्तों में उलंगन ना सही नजर अंदाज करती है कितने लोगों को जीवन जीने के करम में अपने अध्यकारों को त्यागना पड़ता है कितने लोगों को सवयम को निजी नीयोकताओं द्वारा शासित होना पड़ता है भारत एक अजीब देश है और उसके राष्ट्रवादी और देशब्ध अजीब लोग है भारत में एक देशब्ध और एक राष्ट्रवादी वह है जो खुली आंखों से देखता है कि उसके अपने साथी मनुश्यों के साथ मनुश्यों जैसा वहवार नहीं करते लेकिन उसकी मानवता इसका विरोध नहीं करते वह जानता है कि बिना कारण के पुरुशों और महिलाओं को उनके अधिकारों से वंचित कर रखा है लेकिन यह मददकार कारवाई के लिए उनकी नागरिक भावना को चुभन नहीं देता है बहपाता है कि लोगों की एक पूरी श्रीनी सरकारी नौकरियों से वन्चित है लेकिन वहर न्याय और निश्पक्ष होने की अपनी भावना को नहीं जगाता है भारत और समाज को खायल करने वाली सैक्डो बुरी पर्थाएं उसके द्वारा मनाई जाती है लेकिन वे उसे घ्रणा का अनुभव नहीं देती देशभक्त का एक मात्र रोना उसे और उसके वर्ग के लिए शक्ती है मैं खुश हूँ कि मैं देशभक्तों के उस वर्ग से संबंध नहीं रखता हूँ मैं उस वर्ग से आता हूँ जो लोकतंतर पर अपना रुख रखता है और हर रूप में एक अधिकार को नश्ट करना चाहता है हमारा उदेश्य जीवन के सभी खुशेत्रों राजनीतिक आर्थिक और समाजिक में एक विक्ती एक मुल्य के हमारे आदर्श के अभ्यास्त का एहसास करना है वाल्टर बगे होट ने चर्चा से सरकार के रूप में लोकतंतर को परिभाशित किया अबराहम लिंकन ने लोगों की लोगो द्वारा और लोगों के लिए एक सरकार के रूप में लोकतंतर को परिभाशित किया लोक्तंत्र की मेरी परिभाशा है सरकार का एक रूप और एक पध्यती जिससे समाजिक जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन बिना रक्तपात के लाया जाता है यही असली परिक्षा है यह शायद सबसे गंभीर परिक्षा है लेकिन यदि आप सामागरी की घुर्णवत्ता की पहचान कर रहे हैं तो आपको उसका सबसे गंभीर परिक्षन करना पड़ेगा हमें मात्र राजनितिक लोकतंतर से संतुष्ट नहीं होना है हमें हमारे राजनितिक लोकतंतर को एक समाजिक लोकतंतर बनाना है राजनितिक लोकतंतर तब तक नहीं रह सकता जब तक यह एक समाजिक लोकतंतर पर ना टिका हो समाजिक लोकतंतर का क्या अर्थ है इसका अर्थ जीवन का एक तरीखा है जो स्वतंतरता, समानता और भाईचारे के सिधानतों को पहचानता है स्वतंतरता, समानता और भाईचारे के इन सिधानतों को आलग वस्तों के रूप में नहीं देख सकते ये इस तरह से एक संग के रूप में है कि एक का दूसरे से तलाग लोकतंतर के उदेशे को समाप्ट कर देगा स्वतंतरता का समानता से तलाग नहीं किया जा सकता और ना ही स्वतंतरता और समानता का भाईचारे से तलाग किया जा सकता है समाजिक संग के बिना राजनीतिक एक्ता प्राप्ट करना मुश्किल है यदि प्राप्ट हो भी गई तो यहे उतनी ही अनिश्चित होगी जितना गर्मियों में एक पौधा जिसे हवा का जोका जड़ से उखार देता है मातर राजनीतिक एक्ता के साथ भारत एक राजे हो सकता है लेकिन एक राजे होना एक राश्ट होना नहीं है और एक राजे जो एक राश्ट नहीं है अस्तित्तु के संगर्ष में जीवित रहने की संभावनाएं कम होती है यह विशे शुरूब से सकते हैं कि राश्टरवाद जो आधुनिक समय में सबसे गतीशील बल है हर जगां सभी मिशुरित राज्यों के विनाश और वेहटन से खुद को मक्त करने की तलाश में है एक मिशुरित और समगर राज्ये के आंत्रिक पनुरुत्थान के लिए खत्रा बाही आकरमन में इतना नहित नहीं है जितना उसकी खंडिक, भासी, दबी और उसकी इच्छा के खिलाफ आयुजित राश्टिता में है आत्म सम्मान के गयमत पर जीना शर्मनाक है आत्म सम्मान जीवन में सबसे महतपून कारख है इसके बिना आदमी कुछ नहीं है आत्म सम्मान के साथ जीने के लिए कठिनायों पर काबू बाना पड़ता है केवल कड़ी महनत और निरंतर संगर्श से ही शक्ती, आत्म विश्वास और मानेता प्राप्त करता है अमरसन ने कहा कि स्थिरता गधे का एक गुण है किसी भी विचारक को स्थिरता के नाम पर व्यक्त एक नजरिये से नहीं बाधा जा सकता है जम्मेदारी स्थिरता से अधिक महतवपून है एक जम्मेदार विक्ती को सीखे को अनसीखा करना सीखना होगा एक जम्मेदार विक्ती के पास पुनरविचार और अपने विचारों को बदलने के लिए साहस होना चाहिए बेशक सीखे को अनसीखा करने और अपने विचारों को पुनरगठित करने के लिए अच्छे और परयाप्त कारण होने चाहिए पुनर्विचार करने में कुछ अंतिम नहीं हो सकता हम सबसे पहले और सबसे आखिर में भारतिये हैं जाती ही भारत को एक राष्ट्र बनाने के मार्ग में सबसे बड़ी रुकावट है अगर भारत को एक राष्ट्र बनाना है तो जाती को समाप्त करना होगा और इसके लिए जाती की शिक्षा देने वाले धर्म शास्त्र को डाइनामाइट से उड़ाना होगा मुझे वह धर्म पसंद है जो स्वतंतरता, समानता और बंधुत्व सिखाता है वे इतिहास नहीं बना सकते जो इतिहास को भूल जाते हैं शिक्षित बनो, एक जूट रहू और संघर्ष करो बाबा साहब के इन विचारों को हमने वेलिवाडा और पराहया स्ट्रीट की वेब साइट से साभार लिया है कुछ विचार हमने बाबा साहब की पुस्तकों से लिये है अंग्रेजी से हिंदी में इसका अनुवाद मुकेश कुमार ने किया है जै भी